हेलो गाइस, स्वागत है आपका Toppers Side. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको important case studies nature and significance of management chapter के स्टार्ट करने वाला हूं और आगे भी सारी वीडियोस आएंगी इंपॉर्टेंट केस स्टडीज़ जो कि एग्जाम में आ चुके हैं। ऐसे केस स्टडीज़ नहीं है जो कि आलतू फालतू कुछ भी उठा के दे दिया, नहीं नहीं, ये वो केस स्टडीज़ जो कि आपके एग्जाम में आ चुके हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, हम सीबीएसई के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, जैसा सीबीएसई आपको एग्जाम में देता है हम वही यही सारे क्वेश्चन ही उठा के आपको दे रहे हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो यार इस वीडियो को पहली बात तो कंप्लीट देखना, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस होगी, आप अच्छे से समझ पाओगे। और मैं इस वीडियो को शॉर्ट करना चाहता था क्योंकि बहुत लंबा वीडियो मज़ा नहीं आता यार, फिर आप लोग भी बोर हो जाते हो, उसलिए मैं इस वीडियो में कुछ बर्डन्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अब वो क्या है वो आपको वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बहुत छोटा है, इसको मैं पढ़ के बताता हूँ। ठीक है भाई, यहाँ पर पहली चीज़ क्वेश्चन देख लो क्या पूछ रहे हैं आपसे। पहले क्वेश्चन देखो, केस स्टडी में क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। यहाँ पूछ रहे हैं give any three reason in support of your answer. हैं, चलो ठीक है, थोड़ा और पीछे चलते हैं क्वेश्चन को समझने के लिए। On the basis of emerging trend do you think that Mister Singhania should send his son to the USA? अरे भाई यूएसए क्यों भेजना है? ठीक है ठीक है, और आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन या नहीं समझ में आ रहा। ठीक है, पूरा पढ़ते हैं यहाँ से। मिस्टर नितिन सिंघानिया's फादर, यहाँ एपोस्ट्रोफी एस लगेगा, has a good business of iron and steel. ठीक है भाई, जो नितिन सिंघानिया उनके पिता का जो है अच्छा खासा बिजनेस है आयरन एंड स्टील का। ठीक, he wanted to go to the USA for his MBA। ठीक है भाई, एमबीए के लिए वो यूएसए जाना चाहते हैं मिस्टर सिंघानिया, लेकिन उसके फादर जो है वो सोच रहे हैं कि जो मिस्टर सिंघानिया है उनको बिजनेस ज्वाइन कर लेना चाहिए अपने पापा पापा का। ठीक, तो भाई on the basis of emerging trend, emerging trend के बेसिस पे आप बताइए क्या मिस्टर सिंघानिया को जो है सिंघानियाज, एक सेकेंड, यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ लिखा हुआ है, चलो ठीक है कोई नहीं। मिस्टर सिंघानिया को जो है क्या अपने बच्चे को भेजना चाहिए यूएसए में? तो आप क्या, आप क्या चाहते हो, भेजना चाहिए या नहीं भेजना चाहिए एमबीए पढ़ने के लिए? अगर आप हाँ कहते हो तो भाई तीन रीज़न दो अपने आंसर के सपोर्ट में। तो बेसिकली आपका आंसर यस होगा। नो लिखोगे तो फिर क्या लिखोगे मेरे भाई, नो नहीं लिखोगे आप, यस लिखोगे। क्यों? क्योंकि आप एमबीए की स्टूडेंट हो, एमबीए की नहीं हो, मैनेजमेंट पढ़ रहे हो ना, तो आप एमबीए वाला ही समझ लो अपने आप को। तो आप मैनेजमेंट पढ़ रहे हो और एमबीए क्या है, मैनेजमेंट है। ठीक है, तो आप इसके फेवर में ही लिखोगे। ठीक है, आप लिखोगे हाँ भाई हाँ, मेरे अकॉर्डिंग जो है मिस्टर सिंघानिया को जो अपने बच्चे को भेजना चाहिए यूएसए एमबीए के लिए। क्यों? क्योंकि मैनेजमेंट जो है ना उसको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है एज अ प्रोफेशन, प्रोफेशन की तरह रिकॉग्नाइज किया जा रहा है ग्रेट एक्सटेंट पर। ठीक, अब आप तीन रीजंस क्या लिखोगे? आप तीन रीजंस लिख सकते हो भाई, well defined body of knowledge है, कोड ऑफ कंडक्ट है, सर्विस मोटिव है। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट है जो कि आप लिख सकते हो। आ, लिखोगे यही लिखोगे और क्या लिखोगे। ठीक है, ओके। अब मेरे दोस्तों इस वीडियो को आप पॉज करो और ये सेकंड वाला क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लो। ठीक है ना, मैं ठीक है ऐसा लिख दिया। अब आप पढ़ लो, उसके बाद फिर से वीडियो को स्टार्ट करना, मतलब देखना, मैं सॉल्यूशन बताऊंगा। आप इस क्वेश्चन को पॉज करके पढ़ो।
पढ़ लिया, ठीक है। अब देखो यार मैं एक चीज़ बता दूं, आपने पढ़ लिया, अब मुझे नहीं पता आपने कैसा पढ़ा होगा, किस तरीके से पढ़ा होगा, तो मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन को पहले कैसे पढ़ते हैं। ये मैंने इसलिए बोला क्योंकि पहले आप पढ़ लो, उसके बाद मैं बताता हूँ, ठीक। तो देखो भाई ये क्वेश्चन 2019 में आ चुका है, सी बी एस ई दिल्ली में, ठीक है। अच्छा यहाँ से देखते हैं, यहाँ से फुल स्टॉप लगा, यहाँ से देखते हैं। While competing, uh, completing activities and finishing the given task for achieving goals, Meeta realise that she was ignoring one of the important aspects of management. Identify the aspects of management that has been ignored by Meeta, also explain the same with the help of example. ठीक है, आपने ऊपर पढ़ लिया होगा केस स्टडी, ठीक। अब यहाँ मैं कह रहा भाई कोई एक चीज़ मीता भूल रही है और वो एक चीज़ जो भूल रही है वो आपको आइडेंटिफाई करना है, और आइडेंटिफाई करने के बाद एग्जाम्पल के साथ आपको उसको एक्सप्लेन भी करना है। तो भाई क्या चीज़ भूल रही है, अब आपने इसे पढ़ा होगा तो क्या देखा होगा, आपने देखा होगा कि भाई मीता जो है वो इफ़ेक्टिव एंड इफ़िशियंट वाला कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, ठीक है ना। एक होता है इफेक्टिवनेस, एक होता है एफिशिएंसी, ठीक। यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा है she was the she was able to produce and deliver the ice cream pack but at a higher production cost. यही लाइन इंपॉर्टेंट है। मतलब एक होता है इफेक्टिवनेस और एक होता है क्या, इफिशियंसी, ठीक है ना। इफेक्टिवनेस मतलब क्या है, टाइम पर, अ, सामान डिलीवर कर देना, प्रोडक्ट को जो भी है आपका, अ, मैन्युफैक्चरिंग हो जाना टाइम पर, ठीक है ना, टाइम पर काम हो जाना, ठीक। तो टाइम पर तो हो गया, प्रोडक्शन हो गया, डिलीवरी हो गई, लेकिन कॉस्ट हमारी बढ़ गई। तो क्या है, इफेक्टिवनेस नहीं है, सॉरी इफेक्टिवनेस है, इफिशियंसी नहीं है। इफिशियंसी मतलब क्या, मिनिमम कॉस्ट पे काम को करना, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना रिसोर्सेज का। इसने ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं किया, इसने कॉस्ट बढ़ा दी है, तो हमारा रिसोर्स ज़्यादा लग गया है, तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं हुआ है। तो यहाँ पर क्या चीज़ नहीं है, तो इफिशियंसी नहीं है, ठीक। अब जब आप एग्जाम्पल लिखोगे तो एग्जाम्पल में इफेक्टिवनेस और इफिशियंसी दोनों का एग्जाम्पल लिखोगे। मतलब क्या कहना चाहता हूँ, मतलब इफेक्टिवनेस भी होना चाहिए और इफिशियंसी भी होना चाहिए। अब आप एग्जाम्पल इसी का सेम लिख सकते हो, बस प्रोडक्ट चेंज कर दो। ले लेते हैं एग्जाम्पल, एक था भाई ए, ए ने जो अगरबत्ती का बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक। अगरबत्ती की डिमांड आई, डिमांड को उसने टाइम पर पूरा किया, प्रोडक्शन किया, डिलीवरी किया, और तो और उसका कॉस्ट भी आ, सही रहा, कॉस्ट इंक्रीज नहीं हुआ विदाउट इंक्रीजिंग द कॉस्ट, ठीक। तो इससे क्या हुआ भाई कि इफेक्टिवनेस भी है और एफिशिएंसी भी है। बस ये दोनों पॉइंट आपको लिखना है कि भाई यहाँ पर इफेक्टिवनेस भी और एफिशिएंसी भी है, ये दोनों को इंक्लूड करना, ये थोड़ा आपको एक्सपीरियंस थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, उसलिए कहते हैं ऐसे नहीं आएगा सौ में सौ, ठीक है, उसके लिए थोड़ा प्रैक्टिस चाहिए। तो ये ऐसे आप एग्जाम्पल दोगे, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन छोटा है तो क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं। यहाँ पूछ क्या रहा है, identify the level of management at which Ashutosh Goenka was working, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, भाई यहाँ पे कोई आशुतोष गोयनका वो किस लेवल पे काम कर रहा है, ठीक। आगे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर बी कि state three other functions been perform by Ashutosh Goenka, ठीक है भाई, और भी कौन कौन से तीन, तीन फंक्शन परफॉर्म कर सकता है आशुतोष गोयनका, हमें ये भी बताना है। तो भाई देखो पहले तो पता कर ले कि आशुतोष गोयनका किस लेवल पे काम कर रहा है। यहाँ पर top level, middle level, lower level, तीन लेवल होते हैं, तीन में से कौन से लेवल पे काम कर रहा है इसको हमें पहले पता करना पड़ेगा। देखो Ashutosh Goenka was working in X Limited company manufacturing air purifiers. He found that the profit has started declining from the last six months. Profit Has an implication on the survival of the firm, so he analyzed the environment, business environment, to find out the reasons of this decline. देखो बिजनेस एनवायरनमेंट लिखा है यहाँ पर, बिजनेस एनवायरनमेंट को कौन एनालाइज करता है? टॉप लेवल वाले। ये वर्ड याद रखना, टॉप लेवल वाले ही ये काम करते हैं, मिडिल लेवल वाले थोड़ी करेंगे, लोअर लेवल वाले थोड़ी करेंगे, टॉप लेवल वाले बिजनेस एनवायरनमेंट को एनालाइज करते हैं। तो ये टॉप लेवल पर काम करता है और यही जो है ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेटजीज, पॉलिसीज़ जो है, आ, फॉर्म करेगा, प्लानिंग जो है करेगा, और तो और यही रिस्पॉन्सिबल होगा सभी बिजनेस एक्टिविटीज़ के लिए, उसके इम्पैक्ट के लिए सोसाइटी के ऊपर, ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर। तीसरा पॉइंट आप ये लिख सकते हो कि इसको कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा अपनी एक्टिविटीज़ को अलग-अलग डिपार्टमेंट के साथ, ताकि जो है कॉमन गोल को अचीव किया जा सके। ऐसे कई सारे पॉइंट्स हैं टॉप लेवल के जो कि आप लिख सकते हो, ठीक। कई सारे पॉइंट्स आपके बुक में सीधे सीधे लिखे हुए, आप उन सब पॉइंट्स को लिख सकते हो, ठीक। अब ये अगला क्वेश्चन है, ये सेम वैसा ही है, ये भी 2017 में आ चुका है, ये भी 2017 में आ चुका है। हमें यहाँ पर क्या करना है, फिर से वही क्वेश्चन पूछा, identify the level at which, uh, Rishitosh Mukherjee is working, अरे was working, and also state three more functions required to be perform by Ashutosh, uh, sorry Rishitosh Mukherjee at this level, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप पढ़ना, ठीक। इसके, इसका जो है आंसर चलो मैं बता ही देता हूँ, फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। चलो ठीक है। Rishitosh Mukherjee has recently joined A M V limited company manufacturing refrigerator. He found that his department was under staff. उनका जो डिपार्टमेंट है, अच्छा ये डिपार्टमेंट, उनका डिपार्टमेंट मतलब कि डिपार्टमेंट के हेड है, और डिपार्टमेंट का हेड कहाँ आता है? टॉप में थोड़ी आएगा, मिडिल में आता है। तो ये मिडिल लेवल पे काम कर रहा है, यहाँ से हमने सीधे सीधे पकड़ लिया मेरे भाई, ठीक है ना। तो आगे वर, और अदर डिपार्टमेंट वो कॉपरेट नहीं कर रहे उनके डिपार्टमेंट से। अब ये तो एकदम क्लियर हो गया भाई कि ये क्या है, डिपार्टमेंट का ही क्या है, इंचार्ज है, डिपार्टमेंट हेड है। डिपार्टमेंट हेड कहाँ आता है, मिडिल लेवल पर आता है। अब आपको मिडिल लेवल पता चल गया, तो अब आप दूसरा वाला जो वीक पॉइंट है इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। तीन अदर फंक्शंस आप बताएंगे जो कि ये परफॉर्म करेगा मिडिल लेवल वाला, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्या है, do you think the production manager is effective, give reason for your answer. ठीक है भाई, ये दो हज़ार टेन में आ चुका है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं, अच्छा है। इफेक्टिव, ध्यान रखना, इफेक्टिव एक होता है इफेक्टिव, एक होता है इफिशियंट, ठीक है ना। इफिशियंसी आप बोल लो, एफिशिएंट बोल लो, कोई दिक्कत नहीं है। इफेक्टिवनेस का मतलब क्या होता है, इफेक्टिव का मतलब क्या होता है कि भाई काम को कंप्लीट कर देना टाइम पर, ठीक है, प्रोडक्शन करना, डिलीवरी कर देना। और इफिशियंसी का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है भाई कम से कम कॉस्ट में करना, ऑप्टिमाइजेशन करना रिसोर्सेज का। तो देखो भाई, जो वैभव गारमेंट है लिमिटेड ने उसे क्या किया, प्रोडक्-, प्रोडक्शन किया दस हज़ार, अ, टी शर्ट्स का, to produce ten thousand shirts per month at the cost of 150। ये जो क्वेश्चन मार्क है ना, ये क्वेश्चन मार्क नहीं, यहाँ पर रुपया होना चाहिए था, ठीक है।
ओके, एक सौ पचास रुपये पर। लेकिन जो प्रोडक्शन मैनेजर है वो could achieve this target at the cost of एक सौ साठ रुपया पर शर्ट। मतलब टारगेट तो उसने अचीव कर लिया लेकिन एक सौ साठ रुपये पर अचीव किया, मतलब कॉस्टिंग बढ़ गई। कॉस्टिंग बढ़ गई तो मतलब क्या है कि ये जो है ना इफ़िशियंट नहीं है, ठीक है ना, इफ़िशियंट नहीं है लेकिन इफ़ेक्टिव है। इफ़ेक्टिव मतलब क्या, टाइम पर इसने काम किया, तो हाँ इफ़ेक्टिव है, इसका आंसर होगा, ठीक। अच्छा आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। State one more functions perform at this level, ठीक है। At which level of management was he working. अच्छा भाई कोई बंदा है वो किस लेवल पे काम कर रहा है, top level, middle level, lower level, ये आपके दिमाग में आना चाहिए, ठीक। और जिस लेवल पे भी काम कर रहा है उसका हमें एक फंक्शन यहाँ पर लिखना है। तो चलो भाई पता करते हैं। Your grandfather has retired from an organization in which he was responsible for implementing the plans deployed by the top management. अरे यार साफ साफ बोल दिया, टॉप लेवल मैनेजमेंट जो प्लान बता रहा है उसको इम्प्लीमेंट करना है, तो तुम मिडिल लेवल के हो गए, ठीक है ना। प्लान इम्प्लीमेंटेशन कौन करता है, प्लान इम्प्लीमेंटेशन सॉरी इम्प्लीमेंटेशन कौन करता है, तो मिडिल लेवल वाले करते हैं। तो मिडिल लेवल फिर से इसका आंसर होगा। इसका एक जो है फंक्शन आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलो भाई ठीक है, वैसे तो आपने पहले ही बता दिया होगा तो इसका कोई मतलब नहीं है, चलो ठीक है। स्टेट एनी टू क्या पूछ रहा है, at which level of management was he working, ठीक है भाई। Your father has retired as a director of manufacturing company. भाई डायरेक्टर, सीईओ, एमडी ये सब कहाँ आते हैं, टॉप लेवल में आते हैं, तो ये टॉप लेवल में आता है। टॉप लेवल का आपको क्या करना है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक फंक्शन लिख के बताओ अपने तरफ से, ठीक, ओके। अब बात करते हैं मेरे भाई, कितने मिनट हो गए, ओह चलो ठीक है दस मिनट में कवर हो गया, दो क्वेश्चन लास्ट बच गए हैं, सॉरी थोड़ा तबीयत नहीं ठीक है, ओके। C B S E दो हज़ार फोर्टीन में क्वेश्चन आ चुका है और ये भी C B S E दो हज़ार फोर्टीन में आ चुका है। चलो देखते हैं क्या है क्वेश्चन भाई मेरे। पहले देखो थोड़ा क्वेश्चन लंबा दिख रहा है तो हम पहले देखते हैं कि पूछ क्या रहा है। Identify and explain the objective of management discussed above. कौन सा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर डिस्कस किया गया है। Is it any two values while which the company wanted to communicate to the society. Society के लिए क्या काम कर रही है उस पर दो ऑब्जेक्टिव्स जो वो पूरा कर रही है उनको लिखना है। गांव का डेवलपमेंट कर रही है, क्या कर रही है, प्रमोट कर रही है लिटरेसी को क्या कर रही है, सब चीज़ें हमें लिखनी है, ठीक। और दो ऑब्जेक्टिव्स एक्सप्लेन करने हैं मैनेजमेंट के। मैनेजमेंट के तीन ऑब्जेक्टिव होते हैं क्या, सोशल, पर्सनल और, और social, sorry organisational objective, personal objective और सोशल ऑब्जेक्टिव। तीन तीनों में से कोई दो यहाँ पर है, उनको हमें फाइंड आउट करना है। चलो पढ़ते हैं भाई क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है X Y Z power limited setup a factory for manufacturing solar lanterns in remote village as there was no reliable supply of electricity in rural area. ठीक है भाई, पहली चीज़ तो रिमोट विलेज में सेटअप किया है फैक्ट्री, तो गांव का विकास होगा, तो हमें एक पॉइंट मिलेगा कि भाई village develop, sorry rural development, ये क्या है हमारा, ये है हमारा क्या, सोशल वैल्यू। सोशल वैल्यूज एक वैल्यू हमें मिल गई, ठीक है ना, एक वैल्यू हमें मिल गई, तो बी में हम लिख सकते हैं एक वैल्यू मिल गई, social development, rural development, sorry rural development.
और ये क्या कर रहा है, अपना गांव, अपना जो एक सोशल कंट्रीब्यूशन दे रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। पहले the revenue earn by the company was sufficient to cover the the cost and the risk, cost और रिस्क को कवर कर पा रहा है। तो आप यहाँ लिखोगे क्या, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव पूरा हो रहा है, ध्यान रखना ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव पूरा हो रहा है और ये सोशल ऑब्जेक्टिव भी अपना पूरा कर रहा है। मैंने बताया था ना क्या होता है ऑर्गेनाइजेशनल, पर्सनल और सोशल, तीन होते हैं, तीन में ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव पूरा कर रहा है, यहाँ पर लिखा है कॉस्ट एंड रिस्क को कवर कर रहा है, तो आप ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को एक्सप्लेन कर दोगे। अब मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप ये चीज़ जानते हो, पढ़े हुए हो, ठीक है ना, उसके बाद ही केस स्टडीज़ देख रहे हो, आपको ये पता है, ठीक, मैं ये मान के चल रहा हूँ। सोशल ऑब्जेक्टिव इसको भी आप लिख सकते हो, सोशल ऑब्जेक्टिव भाई तीन में से दो ही तो है, तो ये आपको करने हैं, लिख दोगे। उसके बाद जाकर आपको क्या करना है, आगे हम पढ़ते हैं भाई, दोनों ऑब्जेक्टिव हो गया। अब बात करते हैं कंपनी क्या क्या कम्युनिकेट कर रही है सोसाइटी को, कंपनी क्या क्या दो वैल्यूज कम्युनिकेट कर रही है। एक तो हमने पढ़ लिया भाई रूरल डेवलपमेंट, आगे क्या है, आगे देखते हैं। They decided to employ more from nearby villages, ठीक है ना, गांव का विकास हो रहा है, job opportunities available in that area. The company also decided to open schools and creches for the children of its employ. भाई यहाँ पर लिटरेसी को भी प्रमोट किया जा रहा है, तो आप लिखोगे अगला पॉइंट क्या, प्रमोटिंग लिटरेसी, ठीक। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है। And fine explain the objective of the management जो कि डिस्कस किया गया अबव, और कोई भी दो वैल्यूज़ बताओ जो कि कंपनी जो है कम्युनिकेट करना चाहती है सोसाइटी को, ठीक। फिर वैसा ही mega limited manufacturing water heaters कर रहा है, in the first year of its operation revenue earn कर लिया कंपनी ने, was just sufficient to meet its cost, ठीक है। यहाँ पर फिर से क्या ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, आप ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को uh, पूरा एक्सप्लेन कर देना, ठीक है, पूरा एक्सप्लेन कर देना अच्छे से, पूरा एक्सप्लेन कर देना, ठीक। To increase the revenue the company analyse the reason behind the less revenue, ठीक है। रिवेन्यू बढ़ाने के लिए कंपनी का क्या है, एनालाइज किया क्या रीजन था जिसकी वजह से हमारा रिवेन्यू कम रहा। After analyse the company decide to reduce the labour cost by shifting manufacturing unit to backward area, ठीक है, बैकवर्ड एरिया में शिफ्ट कर लिया, इससे क्या हो गया भाई, रूरल डेवलपमेंट हो गया। तो एक पॉइंट यहाँ पर आपको मिल गया रूरल डेवलपमेंट, ठीक, और सोशल ऑब्जेक्टिव भी बन गया ये आपका। तो एक साथ एक तीर, एक तीर से दो निशाने हो गए। इसका भी आपको बी का भी आंसर मिल गया एक रूरल डेवलपमेंट, और ए का भी एक आंसर मिल गया सोशल ऑब्जेक्टिव आपका पूरा हो रहा है, ठीक। अच्छा ओके ओके ओके, ये हो गया। To start manufacturing solar water heater, है ना, सोलर वाटर हीटर एक और आपको मिल गया क्या यहाँ पर सोशल ऑब्जेक्टिव, वो क्या eco friendly method of production, sorry eco friendly product बना रहा है, ठीक है, आपका यहाँ पर एक इको फ्रेंडली प्रोडक्ट बन रहा है। आप इसको एक टर्म दे सकते हो, इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी का टर्म दे सकते हो, ठीक। आप इस टर्म को याद कर लो, लिख लो, तभी तो यार अच्छे नंबर आएंगे। वीडियो देखने का कुछ तो कुछ फायदा होना चाहिए ना, तो आपके अंदर वैल्यू ऐड हो रहा है ना, आप इस वर्ड को याद करो, इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी, ठीक। आप ये वर्ड लिखोगे यहाँ पर, सोलर वाटर हीटर बना रहा है तो इसके लिए हम एक अच्छा सा वर्ड लिखेंगे इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी, ठीक। अच्छा ये हमारा हो गया, दो ऑब्जेक्टिव लिख लिया क्या, रूरल डेवलपमेंट और इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी। अब आगे क्या, इसका ए का क्या हो गया, ए का भी हमें मिल गया पहला क्या, सोशल ऑब्जेक्टिव। अब दूसरा क्या रह गया मेरे भाई, तो दूसरा हो गया ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। क्यों? क्योंकि हमें पर्सनल ऑब्जेक्टिव की बात नहीं की गई है, ठीक है, ओके। और यहाँ पर जो है आप आगे पढ़ लेना, कुछ नहीं है, चलो पढ़ देता हूँ। This will not only help in covering the risk but also help in meeting other objectives. तो यहाँ पर हमारा कुल मिलाकर ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा है। आप ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में तीनों चीज़ बता दोगे, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ एक्सप्लेन कर दोगे, बस खत्म कहानी मेरे दोस्त। इस तरीके से आप अच्छा नंबर ला पाओगे। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो को देख रहे से काफ़ी हद तक आपके अंदर कुछ वैल्यू एडिशन हुआ है, आप कुछ नई नई चीज़ें सीख पाए हो, केस स्टडीज़ को कैसे सॉल्व करता है आप वो जान पाए, कुछ नए नए वर्ड्स जान पाए, जैसे कि, आ, प्रमोटिंग लिटरेसी हो गया, इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी हो गया। तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में और भी अच्छी अच्छी कंटेंट के साथ, ताकि आपके अंदर कुछ वैल्यू ऐड हो सके और आप अच्छे नंबर लेके आ सके हो। उसलिए यार कमेंट, अ, कमेंट में अपने थॉट्स लिखना, अपने विचार लिखना, और डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी आपको, उन वीडियोस को देख लेना ताकि आप अच्छे से एग्जाम देके अच्छे मार्क्स देकर आओ और फिर मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो मिलेंगे अब अगले वीडियो में अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अ, केस स्टडीज़ के साथ। धन्यवाद।